आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ मेरठ की बहुत ही फेमस नानखटाई की recipe और इसे हम पता है इडली मेकर में बनाने वाले हैं। आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा बढ़िया बनी है, नीचे से बिल्कुल जलेगी नहीं और एक एक नानखटाई आपकी बिल्कुल परफेक्ट बन करके तैयार होगी। चिंता मत कीजिए, मैं तोड़ ओड़ के भी दिखाऊंगी आपको अंदर से कि कितनी अच्छी बनी है। फ़िलहाल आपको बाहर से देखने में ही समझ में आ रहा होगा कि कितने अच्छे क्रैक्स पड़े हैं इसमें। और तो और इसको हम बगैर अंडे के बनाने वाले हैं, बगैर अवन के बनाने वाले हैं। जैसे कि मैंने बताया इडली मेकर में आप बना सकते हैं यार इतनी अच्छी नानखटाई। इसके पहले भी मैंने आप सभी के साथ में बहुत सारी नानखटाई की रेसिपी शेयर की हैं, जैसे कि एप्पे मेकर में भी आप बना सकते हैं। तो इसीलिए आज मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ इडली मेकर में नानखटाई बनाने की recipe. तो अब मैं आपको इसे तोड़ के दिखाती हूँ। अंदर से देखिए इस तरह से होती है ना मेरठ की नानखटाई, बिल्कुल वैसे के वैसे ही बन करके तैयार हुई थी। आप चाहो तो ना दुकान पे इसे बेच भी सकते हो, आराम से लोग खरीद सकते हैं इसे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। मैं आज आपको बिल्कुल बेकरी वाले टिप्स देने वाली हूँ। जो इंग्रेडिएंट है वो ग्राम में भी होंगे और कप में भी होंगे, ताकि आपको काफ़ी आसानी हो चीज़ों को मापने में और आप जो है परफेक्ट recipe फर्स्ट टाइम में ही बना करके तैयार कर लें। तो यहाँ पर हमने देखिए ये मैदा ले लिया है, इसे मैं नाप करके ले रही हूँ। तो एक कटोरी में जो है हमने इसे इस तरह से नापा है और अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि एक कटोरी जो हमें मैदा लेना है वो कितना होगा। तो एक आप बर्तन सेट कर लीजिए और उसी बर्तन के नाप से सारे जो है इंग्रेडिएंट हैं उन्हें मेज़र कीजिए। देखिए जैसे मैंने ये सफ़ेद कटोरी के नाप से सारे इंग्रेडिएंट को मेज़र करने वाली हूँ। तो 120 ग्राम जितना जो है हमने यहाँ पर जो मैदा है उसे लिया हुआ है और इसे हम छान लेंगे। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, आपको अगर मेज़रमेंट कप से करना है तो आप मेज़रमेंट कप से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये मैदे को हम छान लेंगे। देखिए सारे इंग्रेडिएंट को छानना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि छानने से हमारी जो नानखटाई है वो काफ़ी हल्की बनेंगी, फ्लेकी बनेंगी और इसीलिए हमें इन सारे इंग्रेडिएंट को छानना होगा। तो ये देखिए मैंने मैदे को छान लिया है। अब इसी में हम बाकी के जो ड्राई इंग्रेडिएंट डलेंगे उनको भी इसी में छानेंगे। तो फ़िलहाल हम और चीज़ों को मेज़र कर लेते हैं कि कितना लेना है। मैदे के बाद आप देखिए मैंने वही कटोरी में जो है मैं बेसन को मेज़र कर रही हूँ और यहाँ पे हमें जो बेसन चाहिए है वो 60 ग्राम चाहिए है, यानी कि मैदे का आधा हम बेसन डालेंगे। ठीक है, बेसन मेज़र करने के बाद हम सूजी को भी कर लेते हैं। तो सूजी हमें यहाँ पर 20 ग्राम जितनी डालनी है, मतलब कि 60 का अगर आप आधा करेंगे तो 30 होता है, उससे थोड़ी सी कम डालनी है। और इसे जो है हम इस तरह से देखिए छान लेंगे। जो गुठलियाँ वगैरह हैं उन्हें ख़त्म कर दीजिएगा। तो एक छोटी चम्मच की मदद से हम जो है इसको चला देंगे और ताकि जो इसकी गुठलियाँ हैं वो ख़त्म हो जाएं। तो इसी वजह से आपको सारे इंग्रेडिएंट जो हैं छानने बहुत इंपॉर्टेंट हैं। याद रखिएगा बेसन आपको बिल्कुल महीन वाला यूज़ करना है, मोटा वाला बेसन आपने यूज़ नहीं करना है। और अब हम यहाँ पर सूजी भी डाल देंगे और इसे भी हम इसके साथ में ही छान लेंगे।
अब ये जो तीनों चीज़ें हैं, मैदा, बेसन और सूजी, हमें इन तीनों को आपस में अच्छी तरीके से मिला देना है। तो बिल्कुल अच्छे से हम इन्हें आपस में मिला देंगे। और ये देखिए बहुत अच्छी तरीके से ये हमने मिला ली हैं। और इस तरीके से ये हमारा जो एक तरह का ड्राई इंग्रेडिएंट का बैच है वो बिल्कुल रेडी हो गया है। तो इसे हम साइड पे रख देते हैं। अब जो है इसमें जो भी चीज़ें हम मिलाने वाले हैं वो नेक्स्ट देख लेते हैं। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, अपना इडली स्टैंड भी रेडी कर देंगे। देखिए इसकी हालत देख के आपको पता चल रहा होगा कि मैंने इसमें कितनी बार ये सब काम किया है। और ये नमक देख के भी आपको समझ में आ गया होगा कि मैं बेकिंग में ये वाला नमक यूज़ करती हूँ। नमक डालना एकदम बालू जैसा काम करता है, काफ़ी अच्छी हीट आ जाती है, जिससे हमारी नानखटाई बहुत ही बढ़िया सेक करके तैयार होंगी, बेक होकर के तैयार होंगी। तो नमक डाल दीजिए। इसके बाद इसको जो है पाँच मिनट के लिए गर्म करने के लिए रख दीजिए ढक करके, बिल्कुल धीमी आंच पे। तो ये रेडी हो रहा है जब तक हम नानखटाई देख लेते हैं। अब हम यहाँ पर घी लेने वाले हैं। तो देसी घी में आप बनाइए, बहुत ही बढ़िया और स्वादिष्ट नानखटाई बन करके तैयार होती हैं। वैसे तो आप चाहें तो इसे वनस्पति घी में भी बना सकते हैं, लेकिन मुझे देसी घी में बनी हुई नानखटाई बहुत पसंद है। तो यहाँ पर आपको तीन चौथाई कप यानी कि लगभग 80 से पचासी ग्राम आपको जो है घी यूज़ करना है। और चीनी जो जाएगी वो हमारी 100 ग्राम जितनी चीनी जाएगी। तो यहाँ पर हमने 100 ग्राम जो है, आप 120 ग्राम भी डाल सकते हो, लेकिन 100 ग्राम एकदम परफेक्ट रहेगी। मुझे बहुत ज़्यादा मीठी नहीं बनानी है, आ, मतलब परफेक्ट रहेगी। अब हमने यहाँ पर ये जो घी था ना, इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है इसी तरीके से, जब तक कि ये वाइट नहीं हो जाता है। आप हैंड विस्क का भी यूज़ कर सकते हैं, पर उसमें क्या होता है कि मटेरियल अंदर को घुस जाता है तो मुझे काफ़ी दिक्कत होती है। इससे अच्छा मैं स्पैचुला और चम्मच की मदद से इन्हें मिक्स कर लूँगी। तो अगर आपके पास हैंड विस्क है और आपको इजी लगता है तो आप उससे कर सकते हैं। ठंडियों का समय है तो हमें नानखटाई को फ्रिज में रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जैसे ही इसका जो डो तैयार होगा हम फ़ौरन से अपनी नानखटाई बनाना शुरू कर देंगे। गर्मियों के समय में क्या होता है कि जो ये जो घी होता है काफ़ी लिक्विड हो जाता है, मतलब एकदम टगरा हुआ होता है। तो इस वजह से हम क्या करते हैं, डो को थोड़ा सा रेस्ट होने के लिए रखते हैं ताकि वो थोड़ा सा सेट हो जाए। अब इसे चेक करेंगे, इस तरह से पानी में डाल करके देखिए ये ऊपर ऐसे फ्लोट करना चाहिए। अगर ये नीचे बैठ रहा है इसका मतलब है कि अभी चीनी अच्छे से इसमें घुली नहीं है और हमारा ये जो घी है वो अभी रेडी नहीं हुआ है। तो ये जो बेकिंग टिप्स है ये मुझे जब मैं बेकिंग सीख रही थी तब मिली थी और मैं हमेशा इसे आजमाती हूँ। भले ही मुझे देखने में लग रहा है कि हाँ ये बन चुका है, लेकिन फिर भी मैं टेस्ट करके ज़रूर देखती हूँ। अब इलायची का पाउडर मैंने ऐड कर दिया है। अगर आपको कोई दूसरा फ्लेवर पसंद है तो आप बेशक उसे ऐड कर सकते हैं। अब चुटकी भर जितना हम इसमें नमक भी ऐड कर देंगे।
और ये हमने ड्राई इंग्रेडिएंट का जो बैच था उसे भी डाल दिया है। अब इसमें जाएगा बेकिंग पाउडर। देखिए हाफ़ टी स्पून आपका इसमें बेकिंग पाउडर जाएगा, जो कि केक वगैरह में नहीं डालते हम, बिल्कुल वही जाएगा। आपको मैं एक नॉर्मल स्पून से मेज़र करके भी दिखा रही हूँ कि देखिए हाफ़ टी स्पून जितना ही रहेगा। हाँ, तो इतना हम इसमें बेकिंग पाउडर डाल देंगे और जितना हमने बेकिंग पाउडर डाला है उतना ही हम इसमें जो है बेकिंग सोडा डालने वाले हैं। तो ये मीठा जो खाने वाला सोडा होता है जो हम अक्सर वड़ा वगैरह बनाने में यूज़ करते हैं, उसे डाल देंगे। तो दोनों चीज़ें इसमें पड़ेंगी, बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर, और दोनों की जो क्वांटिटी होगी वो इक्वल होगी, सेम होगी। अब हम इसे जो है मिलाएंगे और इसका डो बना करके तैयार करेंगे। यहाँ पे डो बनाते समय बहुत ध्यान रखिएगा कि आपको इसमें पानी या दूध अलग से कुछ भी ऐड नहीं करना है, आपको घी से ही इसका डो बना करके तैयार करना है। अगर आप पानी या दूध ऐड कर देते हैं तो आप देखेंगे कि उससे बनी हुई जो नानखटाई होती है उसका रिज़ल्ट बिल्कुल अच्छा नहीं आता। और ये देखिए मैं इंग्रेडिएंट को किस तरह से ऐसे कंबाइन कर रही हूँ, ये डो बनाने की कोशिश कर रही हूँ, कंबाइन कर रही हूँ चीज़ों को। मुश्किल से इसका जो है डो बनेगा, आपको काफ़ी हिम्मत लगेगी चीज़ों को इकट्ठा करने में। मतलब कि अगर आपका घी ज़्यादा होगा तो आप फटाफट से जो है डो बना लोगे। तो हमें घी ज़्यादा नहीं रखना है, हमें उतना ही घी रखना है जितना मुश्किल से इसमें डो बने, ठीक है। अब मैं ऐसा इसलिए कह रही हूँ क्योंकि अगर आपने घी ज़्यादा कर लिया और फटाफट से इसका डो बन गया एकदम चिकना स्मूथ और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट, तो उससे क्या होगा कि जो नानखटाई है उसमें क्रैक नहीं पड़ेगी, बल्कि वो मेल्ट सी हो जाएगी, ठीक है। और अगर आपको क्रैक वाली ही बनानी है ऐसे ही, तो आपको थोड़ा सा डो को टाइट रखना पड़ेगा और जब इसका डो लगाएंगे आप घी से तो आपको थोड़ा सा बल लगाना पड़ेगा, फोर्स लगाना पड़ेगा इसका डो बनाने के लिए। अब मैंने एक जो है क्या किया था, छोटा सा मेज़रमेंट कप था वन एट्थ कप का, उससे मेज़र करके सारे साइज़ ले लिए हैं और इतनी सारी हमारी जो नानखटाई है वो बन करके तैयार हुई हैं। जितनी आपको स्क्रीन पे दिख रही है ना, उतने से इतनी ही बनी है। और अब हम जो है यहाँ पर क्या कर रहे हैं, कुछ अलग करने के लिए मैंने क्या किया कि इसमें तिल लगा दिए और एक एक पिस्ता रख दिया, क्योंकि मैंने हर तरीके से बना <laughs> रखी थी तो मैं दिमाग चला रही थी कि और नए तरीके से देखने में कैसी लग सकती है, तो मैंने तिल लगा दिए हैं। अब ये जो इडली वाला ट्रे होता है ना, इसी पे हम जो है आज बेक करने वाले हैं। तो इस तरीके से हम इसमें घी या ऑयल ऐसे लगा देंगे, ठीक है। आपको बिल्कुल ऐसे ही घी या ऑयल लगा देना है और इसके बाद एक एक हम जो है एक एक इडली उसमें सांचे में रख देंगे, बिल्कुल इसी तरीके से जैसे आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। अब ये जो हमारा नमक वाला जो इडली स्टैंड है ये रेडी हो चुका है। अब देखिए एक ट्रे अंदर की ओर जाती है काफ़ी नीचे और काफ़ी गैस के नज़दीक होती है। उस ट्रे को मत रखिएगा क्योंकि उसमें जल्दी जलने की संभावना होती है, ऊपर वाली में रखिएगा। और अगर आप उसको नीचे रख रहे हैं तो फिर आपको क्या करना होगा, बीच में एक बार खोल करके उसको ट्रे को निकालना होगा, क्योंकि वो जल्दी पक जाएगी, क्योंकि वो हीट के ज़्यादा नज़दीक है। तो इतना तो आपको समझ में आ रहा होगा। ये देखिए पक चुकी है। अब हम इन्हें पूरी तरीके से ठंडा करेंगे, उसके पहले नहीं छुएंगे। हाँ, आपका स्टैंड जल सकता है, आपकी ट्रे भी जल सकती है, मेरी भी थोड़ी-थोड़ी जल गई थी, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये साफ़ नहीं होगी, जब हम इसे अच्छे से धोएंगे तो साफ़ हो जाएगी।
आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट हमारी जो है ये नानखटाई बन कर के तैयार हुई है और नीचे से भी देख सकते हैं कितनी अच्छी सिकी हुई है। और अब आप इसे आराम से स्टोर भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप इसे स्टोर करना चाहते हैं ना तो 15 से 20 दिनों तक तो इन्हें कुछ भी नहीं होने वाला। आप किसी एयर टाइट कंटेनर में रख करके इसे स्टोर कर सकते हैं। तोड़ने से देख सकते हैं अंदर से बिल्कुल उसी तरीके का इसका टेक्सचर है, एकदम भुरभुरी भुसभुसी बन के तैयार हुई है, जैसे कि मार्केट की हमारी नानखटाई मेरठ वाली स्पेशल होती हैं। तो वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर जरूर।